दोस्तों क्या आप भी stock market में invest करते हैं या फिर trading करते हैं तो आपको daily update होना काफी ज़दा important होता है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं stocks education यहाँ पी हम आपको daily basis पर update करते हैं कि stock market में क्या चलना है कैसे analyze करें क्या candlestick chart होते हैं सब कुछ detail में analyze करके हम आपको इस वीडियो में daily updates देते रहते हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe करके साथ में bell icon को press कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों start करते हैं इस वीडियो को देखते हैं company के detail को तो आज के इस video में हम analyze करेंगे PMC FinCorp अगर इस company के detail की बात है तो पिछले 2-3 दिन में इस company आपको लगभग 50% का return बना के दिया है ऐसा मैं नहीं कहरा आज यह company 20% कल भी यह company 20% उसके पहले यह company 5-6% की growth यह total मिलाकर लगभग आपको 50% की growth इस company में आपको देखने को मिला और सिर्फर से एक हपते के अंदर तो ऐसे में इस company में अब क्या करें क्योंकि अभी तो यह company बहुत जाला costly already हो चुका है company के RSI की बात क्योंकि 90 above हो चुका है यानि कि यहां से इस company में गिरावाट तो नीच चीत है तो ऐसे में इस company में क्या किया जा सकता है जो लोग company में already invested है market open होता है इस company का जो lower circuit का price है उसको देखिए या फिर जहां पर यह company open होता है अगर यह company open होता है अपने upper circuit पे 2% 3% नीचे अपना stop loss लगाए company को continue करें पूरे दिन के लिए क्योंकि अगर यह company यहां से नीचे आता है तो जायर सी वाद है आपका stop loss हीट होते हुए नीचे जाएगा उस time buyers होते हैं आपकी quantity sale हो जाएगी आपकी profit booking हो जाएगी और आप time से exit कर जाएगे अगर आपको लगता है कि नहीं यह तो fluctuation आपको देखने को को तो मिलेगा ही तो ऐसे में क्या करें stop loss को आपको कहां पे लगाना चाहिए इस company का जो lower circuit का price है उसके just 1-2% उपर अपना stop loss लगा कर उस case में आप चल सकते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा aggressively अपना stop loss नहीं लगाना चाहते हैं तो फिर आपको अपना stop loss इस price पे यानि lower circuit से 1-2% उपर अपना लगाना चाहिए औ company को continue करना चाहिए daily basis वे और stop loss जो है वो आपको daily basis पे hit trail करते रहना है इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें क्योंकि giant से बात है company काफी चाल चुका है company का RSI 90 यारी काफी ज्यादा over bought हो चुका है तो यहां से company में गिरावर के chances होंगे तो SM आपको थोड़ा सा safe play करना है क्या company में फ्रेस बायर इंटर हो सकते हैं मेरे क्याल जे company काफी ऊपर जा चुका है तो SM अगर आप buy करते हैं तो आप काफी ऊपर buy कर रहे हैं तो इसलिए अगर आप white करते हैं तो ज़्यादे better है otherwise अगर आप इसमें इंटर होते हैं तो अपना stop loss लागा कर company को continue कर सकते हैं तो च